आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, let's see the question. A and Q together can do a piece of work in 10 days. Okay, means A and Q अगर साथ में काम कर रहे हैं तो 10 days में उनके WORK कंप्लीट हो जा रहे हैं। नेक्स्ट कंडीशन क्या है? Q and R can do the same work together in 12 days. Same work को अगर Q और R मिलके कर रहे हैं तो 12 days में कंप्लीट हो जा रहे हैं। सिमिलरली यहाँ पे P नहीं A आएगा। ओके, सिमिलरली अगर A और R मिलके कर रहे हैं तो उस काम को कितने डेज में कर रहे हैं? 15 days. ओके, हम क्या करते हैं, वन डे के लिए निकाल देते हैं। फोर वन डे, एक दिन में ये दोनों मिलके one upon ten. Q and R कितना कर लेंगे? One upon twelve and A and R one upon fifteen. Okay, हमें क्या बोल रहा है कि, कि Separately निकालना है। इसमें क्या करना है कि हर आ, एक एक सेपरेट होके अगर काम करेगा तो कितने डेज में करेगा। ठीक है, तो क्या कर लेते हैं हम, ये हमारे पास तीन इक्वेशन आ गई हैं, वन टू एंड थ्री। तीनों को हम ऐड कर लेते हैं। ठीक है, तो ऐड करने के बाद हमारे पास क्या ऑब्टेन होगा? अगर ऐड करेंगे तो क्या आ रहा है, टू टाइम ए आ रहा है, two time A, two time Q and two time R. ठीक है, इनको भी ऐड कर लेते हैं, क्या हो जाएगा, one upon ten, one upon twelve plus one upon fifteen. Okay, यहाँ से क्या आ जाएगा, टू कॉमन आ जाएगा, A plus Q plus R equal to, अगर इनका हम एलसीएम लेते हैं तो क्या रहेगा, sixty six plus five plus four. Okay, then A plus Q plus R क्या आ जाएगा, अगर इनको सम करते हैं तो कितना आता है, फिफ्टीन अपॉन सिक्सटी, ये टू नीचे आ जाएगा, one upon four into two means one upon eight. अगर ये तीनों साथ मिलके काम करते हैं तो एक दिन में one upon eight part of work complete कर लेंगे। ठीक है, ये तो हमारे पास वैल्यू आ गई A plus Q plus R ठीक है? अब हमें क्या करना है? ए एलॉन अगर काम करता है तो ए कितना करता कितने दिन में करेगा, Q कितने दिन में करेगा एंड आर कितने दिन, सबके लिए separately निकालना होगा। तो हम इस फॉर्मूले इस इक्वेशन से ही फाइंड आउट होगा। हमें पास क्या दिया हुआ है? ए और Q अगर साथ मिल के काम करते हैं तो एक दिन में कितना काम कर लेते हैं? वन अपॉन टेन। हम यहाँ पे रख सकते हैं ए और Q साथ मिल के काम करेंगे तो इनकी जगह पे रख सकते हैं one upon ten plus R के लिए ले लेते हैं वन अपॉन एक्स। इससे क्या होगा? आर के लिए वैल्यू आ जाएगी, ठीक है? One upon eight minus one upon ten. LCM लेते हैं। एलसीएम लेंगे तो क्या रहेगा? Forty five minus four means one upon forty. X forty days लेगा। एक्स मीन्स आर, आर क्या लेगा? फोर्टी डेज लेगा to complete this work alone, अगर अकेले काम करता है। सिमिलरली अगर हम दूसरे पुट करते हैं वैल्यूज़ को, सेकंड क्या है? Q प्लस आर. अगर Q और आर साथ में वर्क करते हैं तो एक दिन में कितना वर्क हो जाएगा? वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। A plus Q plus R क्या एक दिन में वर्क करेंगे तो कितना हो जाएगा? वन अपॉन ट्वेल्व। तो इससे A के लिए आ जाएगी one upon eight minus one upon twelve, forty eight, six minus four, two upon forty eight, it will be one upon twenty four. A अगर एलोन काम करता है, A take twenty four days to complete task alone. अब किसका बचा? Q के लिए निकाल लेते हैं। A plus R plus Q equal to one upon eight. A और आर मिल के एक दिन में कितना वर्क कर लेते हैं? वन अपॉन फिफ्टीन। इनकी जगह पे रख देते हैं वन अपॉन फिफ्टीन। Q को एज इट इज़ रखते हैं। सॉल्व करने के बाद क्या वैल्यू आ जाएगी?
एलसीएम लेंगे तो 120, ये कितने टाइम आ जाएगा, माइनस ये कितने टाइम आ जाएगा, 8 टाइम। वैल्यू क्या आ जाएगी, seven upon one twenty, means Q take 120 upon 7 days to complete the work. Okay, तो तीनों के लिए हमारे पास आ गई। यही बोला था सेपरेटली निकालने। ए कितने दिन में इस वर्क को कर लेगा, ए 24 डेज में, एंड आर कितने डेज में कर लेगा, 40 डेज में, एंड Q 120 upon 7 days में। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।